इंतहा हो गई इंतजार की। कल शाम खबर आई थी कि मुख्यमंत्री अशोक गहलोत डेढ़ साल बाद राजस्थान सरकार के कार्यक्रम में मुख्यमंत्री निवास से बाहर निकलेंगे, जनता को दर्शन देंगे। गाड़ियां लग गई थी, तैयारियां हो गई थी, मगर इसके बाद मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने अचानक से मुख्यमंत्री निवास से बाहर निकलने का कार्यक्रम निरस्त कर दिया और कहा कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से ही जुड़ेंगे। बीमार भी हैं और उम्र भी हो चुकी है, इसलिए हो सकता है कि परेशानियां हों, लेकिन लोग कह रहे हैं कि राजनीतिक परेशानियां रात को ज्यादा हो गई। जिन छह बहुजन समाज पार्टी से विधायकों को लेकर कांग्रेस में विलय कराए थे, उनके सब्र का बांध टूटने लगा है। निर्दलीय विधायकों को एसोसिएट मेंबर बनाया गया था और बसपा से आए विधायकों को कांग्रेस का सदस्य बनाया गया था। न जाने क्या वादा किया गया था, जिस वादे की पूर्ति नहीं होने से अब वह कह रहे हैं कि कांग्रेस अपना वादा निभाए तो ठीक है, वरना हम अपना रास्ता देखेंगे। बताया जा रहा है कि चार विधायकों से संपर्क नहीं होने की वजह से गहलोत खेमा परेशान है। देर रात दो विधायकों से मुख्यमंत्री की मुलाकात हुई और बाकी के चार अब भी रडार से गायब हैं। देखिए कौन लोग हैं, याद कीजिए कुछ दिन पहले इन्हीं विधायकों से sachin pilot और उनके लोगों को जयचंद और गद्दार कहलवाया गया था। अब ये क्या कह रहे हैं, दिल्ली आए हैं, राहुल गांधी मिलेंगे तो ठीक है, नहीं तो अमित शाह और मायावती से मिल लेंगे। कैसी कैसी निष्ठा है और ऐसी ऐसी निष्ठा वाले किन किन लोगों पर सवाल उठा रहे थे और कौन सवाल उठा रहा, उठवा रहा था, उसे भी सोचना चाहिए कि किन लोगों के कंधे पर बंदूक चलाकर किनके ऊपर निशाना साध रहे थे तुम। इसीलिए कहा जाता है कि राजस्थान में जिस तरह की राजनीति चल रही है उसमें शांति ऊपर से नजर आ रही है, लेकिन भीतर ही भीतर एक बेचैनी है, कसमकस है विधायकों में। sachin pilot और उनके साथ गए लोग अभी भी सब्र रखे हुए हैं। मैं sachin pilot को ऐसे ही सब्र का समंदर नहीं कहता हूं। तमाम परेशानियों के बावजूद, काम नहीं होने के बावजूद, तमाम हिकारत के बावजूद वह कांग्रेस आलाकमान के साथ हैं। मगर यह लोग कह रहे हैं तू नहीं कोई और सही। राजनीति में किसका भरोसा करें और क्यों करें? जिस तरह से नेताओं की नीयत बदल रही है, लोग सोचने पर मजबूर हो गए हैं कि राजनीति कहां से कहां आ गई।
गांधी, नेहरू, पटेल ने जिस कांग्रेस की बुनियाद रखी थी, उस कांग्रेस को क्या हो गया? कैसे कैसे नेता कांग्रेस ने इतने सालों में पैदा किए हैं। समझना होगा हमें, बेटा और बहू घर छोड़कर निकल जाए तो कह सकते हैं संस्कार में कमी थी, मगर छप्पन भोग खाने के लिए पिता घर छोड़कर दुश्मन के घर जाकर बैठ जाए तो बुनियाद में समस्या है और कांग्रेस की बुनियाद में समस्या है। अमरिंदर सिंह डोभाल से मिल रहे हैं, कल अमित शाह से मिले थे और कहा जा रहा है कि अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मिलने जा रहे हैं। कांग्रेस ने क्या नहीं दिया, मगर एक सप्ताह भी बिना सत्ता के रह नहीं पाए और यह लोग नवजोत सिंह सिद्धू को अनस्टेबल कह रहे हैं। सवाल केवल अमरिंदर सिंह का नहीं है, नारायण दत्त तिवारी, एस एम कृष्णा जैसे नेता क्यों गए थे? ज्योतिरादित्य सिंधिया और जतीन प्रसाद के बारे में तो समझा जा सकता है कि वह किसी लालच में गए थे, मगर नारायण दत्त तिवारी को तो दो दो राज्यों का मुख्यमंत्री रखा, उत्तराखंड उत्तर प्रदेश। जब तक राजनीति किए केंद्र में मंत्री रहे, बुजुर्ग हो गए, राज्यपाल बने, उसके बावजूद बीजेपी में चले गए। एस एम कृष्णा मुख्यमंत्री बनाया, केंद्रीय मंत्री बनाया, राज्यपाल बनाया, उसके बावजूद बीजेपी में चले गए। तो समस्या कांग्रेस की बुनियाद में है। कहां अंतर आया है, कहां फर्क आया है, यह समझना होगा। और नवजोत सिंह सिद्धू जैसे लोग अगर बदलाव लाने के लिए कांग्रेस में आए हैं तो उनका इस्तकबाल होना चाहिए, उनसे घृणा नहीं करनी चाहिए, जैसा कि बीजेपी से ज्यादा कांग्रेसी कर रहे हैं। कह रहे हैं बाहर से आए थे, बाहर का संस्कार लेके आए थे। अमरिंदर सिंह, नारायण दत्त तिवारी, एस एम कृष्णा, ये तो अंदर के संस्कार वाले ही थे, इन्होंने तो पूरी उम्र गुजार दी थी कांग्रेस में, ये क्यों चले गए? देखिए, समझना होगा कांग्रेस में जिस तरह से राजनीति चल रही है बहुत लंबे समय तक नहीं चल सकती है। आइडिया ऑफ इंडिया के नाम पर कब तक लोग आपके साथ जुड़े रहेंगे? आपके पास कोई एक ऐसा राज्य नहीं है जिसके बारे में आप कह सकते हैं कि हमारा राज देखना हो तो राजस्थान आ जाओ, छत्तीसगढ़ आ जाओ, पंजाब आ जाओ। बीजेपी के आरोपी मंत्रियों के जगह कांग्रेस के आरोपी मंत्री बैठ जाते हैं, पैसे खाने का सिलसिला वैसे ही चलता रहता है। क्या आइडिया ऑफ इंडिया यही था? आइडिया ऑफ इंडिया हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई के साथ रहने के अलावा भी बहुत कुछ था जिसे कांग्रेसी भूल गए हैं। आइडिया ऑफ इंडिया को लेकर राजनीति करनी है तो कन्हैया कुमार, नवजोत सिंह सिद्धू, जिग्नेश मेवाणी जैसे लोगों के जरिए अकेले नहीं हो सकता है, इन्हें आजादी देनी होगी। सिद्धू क्या मांग रहे हैं? सिद्धू कह रहे हैं कि जो राजनीति पंजाब में हो रही है उसके बुनियादी फर्क जनता को दिखनी चाहिए। एक ईमानदार डीजीपी होना चाहिए, ईमानदार मुख्यमंत्री होना चाहिए, पाक साफ मंत्री होना चाहिए, महाधिवक्ता ऐसा होना चाहिए जो जनता के कामों के लिए कोर्ट में लड़े।
लोगों के सिफारिश पर अगर ऐसे लोग रखे जाएंगे तो नवजोत सिंह सिद्धू क्या करने के लिए कांग्रेस में आए हैं? वह बीजेपी में तो ठीक ही थे, आप उन्हें बुला ही रही है। अगर इस गंदगी को नई पीढ़ी के कांग्रेस के नेता साफ करना चाहते हैं तो उन्हें साफ करने देना चाहिए। बुजुर्गों को अब घर बैठकर उन्हें मौका देना चाहिए। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत को देख लीजिए, घर से बाहर नहीं निकल रहे हैं, मगर सत्ता छोड़ भी नहीं रहे हैं। sachin pilot घर बैठे हैं, वो बाहर निकल सकते हैं, मगर उन्हें घर बैठा दिया गया है। जिन्हें निकलना है वह घर बैठे हुए हैं। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के चेहरे पर दो दो बार चुनाव लड़ा गया, एक बार छप्पन सीट आई, एक बार इक्कीस सीट आई। तीसरी बार उनके चेहरे पर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत को चुनाव लड़ने की तैयारी हो रही है। परिणाम क्या होंगे कांग्रेस आलाकमान जानता है, मगर कांग्रेस आलाकमान बदलाव नहीं करना चाहता। बदलाव के नाम पर क्या करता है? वाईएसआर की मृत्यु के बाद केस रोसैया को आंध्र प्रदेश का मुख्यमंत्री बना दिया। रोसैया सोए रहे तो किरण रेड्डी को बना दिया, मगर जगमोहन रेड्डी को बदलाव लाने के लिए खुद की पार्टी बनानी पड़ी। कांग्रेस को इस मानसिकता से बाहर निकलना होगा। जीतन राम मांझी को नीतीश कुमार ने मुख्यमंत्री बना दिया था, मगर हटाते वक्त यह सोचा नहीं था कि दलित वोट नाराज हो जाएगा। अब कांग्रेस में एक नई तरह की राजनीति हो गई है कि चरणजीत सिंह चन्नी मुख्यमंत्री बन गए हैं, उनकी बातें नहीं मानी जाएगी तो दलित नाराज हो जाएंगे। ऐसे राजनीति नहीं होती। दलित कोई अलग मिट्टी के बने हुए नहीं होते हैं, उन्हें पता होता है क्या सही है क्या गलत है। इसलिए नवजोत सिंह सिद्धू अगर कांग्रेस की बुनियादी राजनीति में, वर्क कल्चर में, काम करने की संस्कृति में अंतर लाना चाहते हैं तो उन्हें लाने देना चाहिए। अगर sachin pilot राजस्थान में काम करना चाहते हैं तो उन्हें करने देना चाहिए। sachin pilot के साथ जिन लोगों ने काम किया है उनसे जाकर मिलिए। कहते हैं कि टेबल पर एक भी फाइल नहीं पड़ी रहती है। कहते हैं कि डिसीजन जितना वो फास्ट लेते हैं कोई ले नहीं पाता। जिस तरह से छह सालों तक प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष रहे, सबके सामने हैं। उनके पहले भी यहां पर प्रदेश अध्यक्ष हुआ करते थे, उनके बाद भी हैं। तुलना कर लीजिए कैसे पीसीसी चला करती थी। मगर मैं फिर कह रहा हूं, कांग्रेस को जुगाड़ की राजनीति करने वालों से तौबा करनी होगी, वरना जिस तरह की राजनीति फिलहाल चल रही है, हर जगह समस्या आने वाली है। आप कन्हैया कुमार को लाकर कोई बदलाव नहीं ला सकते। कन्हैया कुमार जो सोच रहे हैं उस सोच को कांग्रेस में लाकर बदलाव कर सकते हैं। कांग्रेसियों को यह समझना होगा।
कांग्रेस एक पार्टी के रूप में नेताओं के इर्द गिर्द घूमने वाले लोगों का एक समूह बनकर रह गया है। वैचारिक समस्या आ गई है। जो सिद्धांत थे, जो नीति थी, उसके अपनाने में नियत में खोट आ गई है। उस खोट को बदलनी होगी। आइडिया ऑफ इंडिया के साथ साथ कांग्रेस को एक ऐसा राज्य तैयार करना होगा जिसे हिंदुस्तान के लोगों को दिखा सके कि देखो कांग्रेस का राज ऐसा होता है, और वह फिलहाल दिख नहीं रहा है। जिन लोगों को लेकर आना चाह रहे हैं, जो युवा नेता हैं, उन्हें कमान देकर इस तरह के परिवर्तन लाया जा सकता है, बशर्ते कांग्रेस दिलो दिमाग से इसके बारे में सोचना शुरू करे। Rajasthan Tak के लिए जयपुर से शरद कुमार।